हेलो दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बेसिक शिक्षा मंत्री जी का नया बयान आया है नई शिक्षक भर्ती को लेकर और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में बाईस हज़ार सीटें और आरक्षण मामले को लेकर। सबसे पहले आप उनका ये बयान सुन लीजिए।
उनहत्तर हज़ार की भर्ती को लेकर प्रदेश के विपक्षी दल गुमराह करने वाली और अव्यवस्था फैलाने वाली राजनीति कर रहे हैं। प्रदेश की योगी सरकार ने मिशन रोजगार के अंतर्गत प्रदेश के पाँच लाख नौजवानों को इस साढ़े चार साल में नौकरी दी है। सवा लाख से अधिक बेसिक शिक्षा में अध्यापकों को नौकरी मिली है। पूरे शिक्षा विभाग में डेढ़ लाख से अधिक शिक्षकों की भर्ती हुई है। पिछले दस साल में जितनी भर्तियां नहीं हुई होंगी सपा बसपा सरकार में मिलाकर, उससे अधिक अकेले प्रदेश की योगी सरकार ने भर्ती की है। इसलिए इन चीज़ों से बौखला करके इसका श्रेय सरकार को ना मिले, इसको माहौल बिगाड़ने के लिए सपा के लोग, बसपा के लोग और अन्य विपक्षी दलों के लोग नौजवानों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। बार बार ये बातें हम स्पष्ट कर चुके हैं। कई बार उनके अभ्यर्थियों के प्रतिनिधिमंडल के साथ वार्ता हो चुकी है। माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश पर राजस्व परिषद के चेयरमैन की अध्यक्षता में एक कमेटी भी बनी है जो देख रही है कि अगर प्रदेश में छात्र शिक्षक अनुपात को देखते हुए कुछ पद रिक्त हैं तो भविष्य में भर्तियां भी की जाएंगी, या जितनी भी शिकायतें हैं या जितनी भी समस्याएं हैं, अभ्यर्थियों का जो कुछ भी कहना है, समय समय पर जो भी ज्ञापन मिला है, मामला न्यायालय में विचाराधीन है, न्यायालय में लंबित मामलों पर बहुत सारी टिप्पणियां भी सार्वजनिक रूप से हम लोग नहीं कर सकते। सब चीज़ों के समाधान के लिए योगी सरकार हमेशा संवाद को पसंद करती है, समाधान को पसंद करती है। सभी चीज़ों पर विचार करने के लिए जब स्वयं माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा एक कमेटी का गठन कर दिया गया है, ऐसे में रोज़ रोज़ अव्यवस्था खड़ी करने के लिए नौजवानों को उकसाना और विकास पर बात ना करके, उत्तर प्रदेश के जनहित के मुद्दों पर बात ना करके लगातार उनहत्तर हज़ार भर्ती को लेकर राजनीति करना, ये विपक्ष की बौखलाहट है एक तरह से।
चक्षु पब्लिकेशन लेकर आ गया है सुपर टेट 2022 के लिए बेस्ट बुक। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए दोस्तों ये किताब आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। सभी विषय यहाँ पर कवर हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती के। साथ ही साथ अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार पेपर का यहाँ पर सोल्यूशन भी है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस चार्ट में दोस्तों आप समझ पाएंगे क्लियरली कि किस विषय से कितने नंबर का सवाल शिक्षक भर्ती की परीक्षा में पूछा जाता है। तो यदि आप प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में तो ये किताब आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो सुपर टेट के लिए गाइड बुक तो चक्षु पब्लिकेशन की आती ही आती है, इनका प्रैक्टिस सेट भी आता है जो आपकी परीक्षा में काफ़ी मदद करेगा। इन किताबों को खरीदने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और यदि आपको ऑफलाइन लेना है मार्केट से तो वहां पर भी ये इजीली अवेलेबल हो जाएगा। तो नई शिक्षक भर्ती को लेकर यहां पर बेसिक शिक्षा मंत्री जी द्वारा क्लियर कर दिया गया है कि समिति बनाई गई है और जब तक समिति की रिपोर्ट नहीं आएगी नई भर्ती नहीं आएगी। तो समिति की ही रिपोर्ट का इंतज़ार किया जा रहा है। अब समिति जब रिपोर्ट देगी, जितने पदों का वो ब्यौरा देंगे, उसी के बाद नई भर्ती पर कार्रवाई शुरू होगी। इसका मतलब साफ है कि अभी हाल फिलहाल में कोई भर्ती नहीं आने जा रही है।
बहुत सारे पद उत्तर प्रदेश में रिक्त हैं, लेकिन समिति क्या कर रही है, किन पदों का पता लगा रही है, ये समझ से परे है। बात करें उनहत्तर हज़ार में बाईस हज़ार सीटों को जोड़ा जाना, इस पर शिक्षा मंत्री जी कई बार कह चुके हैं कि इन पदों को उनहत्तर हज़ार में नहीं जोड़ा जा सकता है। अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती अलग थी, उनहत्तर हज़ार की भर्ती अलग थी, दोनों का एग्ज़ाम पैटर्न अलग था। एक भर्ती की पद अगली भर्ती में नहीं जोड़े जा सकते और ये मांग गलत है, कानूनी रूप से ये सही नहीं है। और उनहत्तर हज़ार में एक लाख छियालीस हज़ार छात्र पास हुए थे, उनहत्तर हज़ार को नौकरी मिल गई है, पचहत्तर छिहत्तर हज़ार छात्र अभी भी पास होकर भी नौकरी नहीं ले पाए हैं। तो अगर बाईस हज़ार को हम देंगे, फिर जो बचे हुए पचास पचपन हज़ार हैं ये फिर मांग करेंगे कि इसमें और जोड़िए। लगातार काउंसलिंग करते रहिए जब तक कि सबको नौकरी ना मिल जाए, ये पॉसिबल नहीं है। आरक्षण मामले को लेकर उन्होंने ये तो कहा कि अभी भी संवाद के रास्ते खुले हुए हैं, यदि कोई गड़बड़ी हुई है, कहीं जोड़ घटाने में कोई गलती हुई है तो हम सुनने को तैयार हैं, मामला न्यायालय में भी है। फिलहाल उन्होंने कहा कि आरक्षण के सभी नियमों को सही तरीके से लगाया गया है। कल भी मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें सतीश चंद्र द्विवेदी जी गए हुए थे जी न्यूज़ के एक कार्यक्रम में, जहां पर उन्होंने बहुत सारे सवालों का जवाब दिया था। आप हमारा वो वीडियो जाकर देख सकते हैं, आपको और अधिक जानकारी मिल जाएगी। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.